नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आज का टॉपिक है आप सभी के लिए, बुरा वक्त आने से पहले भगवान देते हैं ये आठ संकेत, चेत गए तो भला। आइए जानते हैं इसी बारे में आज हम सभी। हमारे जीवन में जो कुछ भी होता है उसके पीछे प्रकृति हमें संकेत देती है। फर्क सिर्फ इस बात का है कि कुछ लोग इन संकेतों को समझ लेते हैं और कुछ लोग नहीं समझ पाते हैं। हम आपको ऐसे ही आठ संकेतों के बारे में बताएंगे जिन्हें अगर आप सही समय पर समझ गए तो कभी भी आप बुरे वक्त में विचलित नहीं होंगे। हमारा बुरा वक्त आने से पहले भगवान हमें आठ बुरा वक्त का संकेत दे देते हैं। जी हाँ, आज हम यही आपको बताने वाले हैं। बुरा वक्त का संकेत देते हैं और किस तरह से उस पर अमल करके खुद को सावधान और सुरक्षित रखा जा सकता है। ईश्वर कभी भी खुद आकर आपकी रक्षा नहीं करते हैं, वह किसी न किसी रूप में या किसी को माध्यम बनाकर आपकी सहायता या रक्षा करते हैं। तो ये समझना बहुत ज़रूरी होता है। हमारा बुरा वक्त आने वाला है, वो संकेत के बारे में आज हम सभी जानेंगे। सबसे पहले सिंदूर लगाते समय सुहागन की सिंदूर की डिबिया गिरना उसके पति के कारोबार के लिए बुरे समय का संकेत होता है। बेवक्त और बिना वजह दूध का फटना इस बात का संकेत है कि आपके घर में कोई बड़ा क्लेश होने वाला है या फिर जल्द ही कोई बड़ी बीमारी आने की आशंका है। बुरे सपनों का हर रोज आना इस बात का संकेत है कि घर में कोई क्लेश होने वाला है। इससे कारोबार मंदा होने के संकेत भी मिलते हैं। इन दोनों के साथ ही बुरे सपनों के बार-बार आने पर यह परिवार के किसी सदस्य पर बड़ी मुसीबत आने की आशंका को पुष्ट करता है। जी हाँ, इस समय ध्यान रखना चाहिए। आपके घर के आसपास या आपकी पाली हुई बिल्ली अगर अक्सर अलग-अलग तरह की आवाज़ निकाल रही है और डर रही है तो समझिए कि आपके आसपास के परिवेश में कोई नकारात्मक ऊर्जा काम कर रहा है जो किसी समस्या की वाहक हो सकती है। इसीलिए आप अपने आसपास के माहौल को सुदृढ़ बनाने की कोशिश करें। मंगलसूत्र का अचानक टूट जाना पति के जीवन पर आने वाले संकट का संकेत देता है। ऐसी स्थिति में पत्नी को तुलसी की पूजा करनी चाहिए। घर निकलने पर आए दिन कहीं न कहीं झगड़ा मारपीट देखने को मिले तो समझिए कि किसी को कोई क्लेश होगा या फिर आपसी रिश्तों में खटास आने की आशंका है। अगर कभी पूजा पाठ के दौरान पूजन थाल गिर जाता है तो समझिए कि आपसे देवतागण रुष्ट हैं, इसीलिए पूजन विधि में सुधार की ज़रूरत है आपको। खाना खाते समय पहले निवाले का कड़वा लगना और दूसरे का सामान्य लगना इस बात का संकेत देता है कि आपके किसी रिश्तेदार के यहाँ से बुरी खबर आ सकती है। इतना ही नहीं, आपका कोई बनता हुआ रिश्ता भी बिगड़ सकता है। इसीलिए इन बातों का पहले से ही अगर ध्यान रख लेंगे आप तो आपके माइंड में ये बातें रहेंगी जिसके अकॉर्डिंग आप आचरण कर पाएंगे, बिहेव कर करके बच सकते हैं मुसीबतों से। इसीलिए ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।